धन्यवाद, सबसे पहले तो मैं यहां सभी मीडिया कर गी और सभी 31 आर्टिस्टों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि 33 में निखा कि लोग आए और यह हमारी बैनर की पहली मूबी है इस मूबी में सबसे पहली चीज हमने द्यान देखा कि भोजपुरी जिसलिए जानी जाती है उस चीज पर मैंने पूरा फोकस किया कि एक साफ सुत्री छप के लिए अपने संसकारों के लिए भोजपुरी जानी जाती है और इसका नाम भी हमने वही दिया है कि जिस नाम से काफी कुछ पता भी चल जाता है उसका नाम हमने क्या दिया जुग जुग जिया हो ल फिल्म एक बच्चे पर दर्साई गई है और इसमें पूरा चीज ध्यान दिया गया है कि एक बच्चे पर एक साफसुदी शब के दिन गलो कैसी भोजपुरी फिल्म बनाया जाए जिसे दर्सा कामे एक एमोशनल फिल्म है इसको देखने के बाद इतना मैं दावे के साथ कह सक जाता हूं कि फिल्म देखने के बाद लोग इमोशनल होके ही थियेटर से बाहर जाएं कि पहली फिल्म के लेकर हमने सारी तैयारियां की है और सब अपने धंग से उस धंग से कर रहा हैं कि जिसमें बहुत कुछ नजर आ जाए और बहुत कुछ सेक्रेट रहने दो तो ज्या सबसे पहले तो मैं दिलीव सर का तहे दिल से स्वागत करता हूं कि आज मेरा सबसे बड़ा सवभाग है फिल्म की सफलता ही बहुत कुछ बता देती है कि दिलीव सर जैसे लोग हमारे इस सेट पे आए तो फिल्म की आजी 50% सफलता तो दिखाई पड़ गई क्योंकि सार और मैं सर का धन्यवाद देता हूं कि पुरा किम्ति समय निकाल के यहां पहुंचे हैं बोगड़े प्राश्पिमी सर्थ